हलो स्टूडेंट्स तो आज हम अपना अकाउंट्स का लेक्चर नमबर टू स्टार्ट कर रहे हैं बच्चो कल हमने कुछ बात पढ़ी थी बेटा सबसे पहले उसका रिवीजन फिर हम बेटा आगे कुछ कंसेप्ट पढ़ेंगे आज बबु कल मैंने आपको एक बात बोली थी कि हम कंसेप्च्वल स्टडी करने वाले हैं और कल हमने बेटा कंसेप्ट नमबर वन जो की P&L एप्रोप्रिएशन अकाउंट था इस पे कुछ चर्चा कर ली थी बावू बावू कंसेप्ट नमबर वन में मैंने दो पॉइंट बता दिये थे आपको एक तो बेटा P&L Appropriation Account का जो Nature है बेटा वो Nominal Account है और Nominal Account का Rule क्या कहता है बेटा डेबिट कर दो सारे के सारे खर्चों को सारे के सारे Losses को और बेटा Credit कर दो सारी के सारी Income को as well as सब के सब Gains को बाबू और पहली बाद हमने क्या करी थी बेटा P&L Appropriation Account क्या शो करता है Distribution of Profit Among the Number of Partners Under the Different Heads बेटा P&L Appropriation Account क्या शो करता है Distribution of Profit Among the Partner अगर कभी Profit Partners में बाटना पड़े तो वो P&L Appropriation Account में बटेगा ना कि P&L Account में Under the Different Heads अब ये Heads क्या हो सकते हैं बाबू कल मैंने एक बार P&L Appropriation Account का Format बनाया था मैं दुबारा बना देता हूँ लो जी सब सुनेंगे प्यारे बच्चे बहुत अराम से बेटा P&L Appropriation Account का Format कोई P&L Account से अलग नहीं होता ठीक है ना इसका Format भी बेटा सेम है Particulars Amount Particulars and Amount बेटा ये ही Format P&L Account का भी होता है P&L Appropriation Account हमेशा स्टार्ट होता है बेटा Net Profit से जो की बेटा P&L Account से आता है बाबू मैंने आपको बताया था हम क्या करेंगे बेटा लिखेंगे By Profit and Loss Account जिस Account से बेटा हम Item लाते हैं बेटा उस Account का नाम लिखते हैं और Side बदल देते हैं क्यूंकि P&L Account में बेटा Net Profit Two Side आएगा तो बेटा जब हम इसको क्या करेंगे दूसरे Account में पोस्ट करेंगे तो सबसे पहले Side बदल देंगे और नाम लिखेंगे Account का बेटा यहां से P&L Appropriation Account शुरू होता है अब बेटा मैं क्या करूँगा Profit को Distribute करूँगा Among the number of partner Under the different head बेटा यह different head क्या है सबसे पहली बात आती है बेटा Interest on Capital Two Interest on Capital बेटा अगर किसी firm में दो partner है Mr. A और Mr. B तो आप सबसे पहले Interest on Capital बाठते हैं बेटा A और B में फिर बेटा अगर कोई salary commission है या और कोई remuneration है तो वो बाठते हैं बेटा हम salary commission तो Mr. A तो Mr. B और बेटा partnership firm चार्ज करती है partner से Interest on Drawings क्योंकि बेटा यह partnership firm के लिए income है कोई भी income कोई भी gains बेटा credit होते हैं क्योंकि इस account का nature का है nominal account तो बेटा हम interest on drawings को बेटा credit side लिखने वाले हैं या आप इसको buy side भी बोल सकते हो तो interest on drawings on the credit side बेटा A से जो drawings का interest मिला B से जो interest मिला वो उसका total बेटा मैं बाहर लिख देता हूँ मैंने आपको यह बात बोली थी बेटा यह गिनकर 4 item है और इसके बाद balancing करनी है आपको मान लो बेटा credit side का total हमारा जादा है और 80,000 है तो बेटा यह 80,000 क्या करूँगा मैं both sided post कर दूँगा और मान लो बेटा interest on capital और salary का total 50,000 है तो बेटा बचा जो balance 30,000 वो हम अपने दोनों partners में बाट देंगे और यह बटेगा कैसे यह बेटा partners की capital account में चला जाएगा तो partners capital account बेटा A और B अपनी profit sharing ratio में यह profit बाट लेंगे let's suppose कि A और B बेटा equal partner है तो बेटा दोनों को profit में से मिल जाएगा बेटा making a total of 30,000 बबू यह simple सी बात हमने पढ़ ली थी बबू अब आगे बढ़ाते हैं बात को अब मैं इसी concept में 3 और point लिखने वाला हूं कल यह बात मैं कर चुका हूँ बेटा कि P&L appropriation account में total हमें 5 point पढ़ने हैं मेरे प्यारे बच्चो कल मैं बात कर चुका हूँ यह कि total हम 5 point पढ़ेंगे लो जी बबू एक एक point लिखता जाओंगा साती सात मैं उसकी explanation भी करता चला जाओंगा लो जी सबसे पहले point number 3 लिख देता हूँ मेरे प्यारे बच्चो मैं लो जे बच侏 लिखता हूँ मैं भी कर लो लोगश्चो आटास पास्टाओंगे लो जी बच्चो कि लो जाँ क्वश्या लो गी लोगश्चो मैं वी बच्चो कि भी कि एकुछ लो जी बचादा हूँ लो बच्चो मैंने एक बात दिखी अगर हमें कोई भी आइटम P&L अकाउंट की गिवन होगी अब बच्चे सोच रहे होंगे कि बहिया कल तो आपने मना किया था कि profit and loss अकाउंट पे और balance sheet पे आपको कोई जज नहीं करता बेटा मैं अभी भी वही बात पर कायम हूँ कोई भी आपको जज नहीं करता जादा से जादा आपको एक आइटम दी जा सकती है P&L अकाउंट की जादा से जादा बबु वो क्या बोल रहा है अगर कभी कोई आइटम P&L अकाउंट की दी हो तो बेटा सबसे पहले P&L अकाउंट बनाना देन P&L अप्रोप्रियेशन अब बच्चे सोच रहे होंगे कि हमें कैसे पता लगेगा कि ये आइटम P&L अकाउंट की या बाबु कुछ सोचना ही नहीं P&L अप्रोप्रियेशन अकाउंट में सिर्फ पार्टनर से रिलेटेड बात होती है अगर कभी आपको लगे कि ये बात पार्टनर से रिलेटेड नहीं है तो इसका मतलब है बेटा पहले हमें P&L अकाउंट बनाना है Generally बेटा कोशन क्या करता है? Avengers Commission दे देता है मैं आपको ये भी बताराओं कि बेटा Generally गोशन कर क्या सकता है बेटा, Generally कोशन हमें Managers Commission दे देता है लो, एक example के तोड़ पर आपसे एक बात करता हूं बेटा, example number one लो जी, समझना बेटा, मैं इसी point को clarify कर रहा हूँ बभू question आपको कहता है net profit 1 lakh रुपीज manager commission 10,000 रुपीज interest on capital Mr. A Mr. B 15,000 prepare P&L appropriation account prepare P&L appropriation account बेटा अब देखो क्या हुआ यहाँ पर question ने आपके साथ चाल खेली question ने आपको बनाने को कहा P&L appropriation account और साथ में टर्म देदी manager commission यह बेटा सिर्फ confuse करने के लिए दी है कि आप P&L appropriation में term को डाल दो नहीं बेटा लेकिन हमें ऐसा नहीं करना क्यूंकि बेटा commission is not related to the partner manager कोई partner नहीं है बेटा ठीक है ना manager कोई partner नहीं होता आपका अगर partner होता तो बूलता partners commission क्यूंकि बेटा यह मेरा partner नहीं है इसी लिए ये बात मैं P&L appropriation account में नहीं करता buy side से net profit क्यूंकि सारी income credit side लिखी जाती है बेटा और मुझे ये profit दे रखा है तो मैंने इसको credit side लिख दिया कितना? 1 lakh बेटा अब क्या करूं मैं manager commission लिख दो बेटा on debit side to manager commission 10,000 बेटा rest of the net profit को मैं transfer करने वाला हूँ कहा पर? बेटा P&L appropriation account में करो जी balancing बेटा highest total on the both side net profit calculate कर लिया मैंने 90,000 अब जो बेटा P&L appropriation account बनेगा बेटा वो 90,000 से बनेगा मैं क्या लिखोंगा by profit and loss account bracket में आप लिखना चाहो तो लिख सकते हो net profit कितना? 90,000 उसके बाद to interest on capital to interest on capital Mr. A Mr. B 15,000 इच दोनों को 15-15,000 रुपे interest on capital दिया बेटा partnership firm ने 30,000 का interest on capital दिया बबू, अगेन balancing highest total on the both side जो amount बच गई बेटा यह हम partners capital account में transfer कर देंगे यानि कि यह सीधा balance sheet में चली जाएगी partners capital account A and B अब एक बात यहाँ पर और बता देता हूँ बेटा जब question आपको कभी भी A और B की partner की ratio नहीं देगा हमेशा आप इन profit and losses को equally divide करोगे अभी बेटा मैं यह law कहता है ऐसा करने को मैं law का नाम भी clear कर दूँँगा कुछ देर के बाद इसी lecture में हम clear कर देंगे इस बात को बेटा अभी क्या हुआ A और B की ratio कहीं पर भी specified नहीं है तो मैं क्या करूँगा बेटा इसको equally divide करूँगा तो बेटा 60,000 को equally divide करने है तो A का share भी 30,000 और B का share भी 30,000 तो बेटा यह adjustments से related मैंने practical numerical भी कर दिया अगर हमें कभी भी कोई item profit and loss account की दी होगी तो हम सबसे पहले profit and loss account बनाएंगे बाद में बनाएंगे profit and loss appropriation account हमें कैसे पता लगेगा कि कौन सी item profit and loss account की है बेटा अगर कोई item manager से relate करती है या partner से relate नहीं करती है कोई भी item अगर partner से relate नहीं करेगी तो बेटा ओव्यस बात है वो P&L account का पाट होगी चलो जी बेटा अब बात करते हैं point number 4 की लो बच्चो मैं 4 और 5 वाइंट साथ साथ लिख देता हूँ लो जी बेटा मैं 4 और 5 टाम एक साथ clarify करूँगा आपको इससे related हम एक numerical करेंगे जिसमें मैं दोनों बाते कवर कर लूँगा अभी समझते हैं बेटा बात कहता है अगर कोई item या amount already charge कर ली गई है charge करना मतलब अगर कोई amount already deduct कर दी गई है profit में से then it is to be added back हमने लिखा है if any item और amount is already charged or deducted from profit लिख लो from profit then it is to be added back बेटा अगर कोई item या amount although पहले ही आप less कर चुके हो तो बेटा ऐसे cases में उसको add back करना है अभी समझाएंगे बेटा इस point को अभी इसको pending रखो fifth point बेटा अगर आपको बोले कभी salary दे रखे आपको per month basis आपको कह रखा है बेटा manager की salary है तीन हजार उपे मईना बेटा ये जान के question करता है आपको monthly salary दे दे ताकि आप तीन हजार लिखाओ बेटा मैं जो account finalize कर रहा हूँ पूरे financial year के कर रहा हूँ पूरे एक साल के कर रहा हूँ तो मुझे जो income चाहिए या जो मुझे खर्चा चाहिए बेटा एक साल का चाहिए अगर salary monthly basis पे है या बेटा quarterly basis पे है या बेटा half year basis पे है तो मेरी जिम्मेदारी है बेटा उसको full year में convert करना उसको yearly basis में convert करना इन दोनों से related बेटा मैं एक numerical frame करने की कोशिश करता हूँ लो जी समझना बच्चो example number two कोशन ने मुझे बोला salary to A and B 3000 per month 4000 per quarter ऐसे कोशन ने दिया मुझे इसके अलावा मुझे बोला interest on capital interest on capital given to a रुपी 30,000 profit after charging interest on capital but before charging salary is rupees 90,000 A और B की रेशो देदी question है let's suppose मुझे two ratio one और कहता है बेटा calculate कर दो prepare कर दो P&L appropriation account prepare P&L appropriation account लो मेरे प्यारे बच्चों अभी इस बात को बहुत अराम से समझेंगे आप बेटा देखो question पढ़ने में आप ज़्यादा time खर्च करना rather than उसको लिखने में आप ज़्यादा time खर्च करो हम करते क्या है बेटा जब question को read करते हैं तो तो plainly read कर देते हैं बिल्कुल अराम से जल्दी जल्दी read करते चले जाएंगे और उसके आप लिखने में हम time खर्च करते हैं बेटा बाबू हमने question पढ़ने में ज़्यादा time खर्चना है और बेटा हम लिखने में कम time लगाने वाले हैं सुनो बच्चो क्या लिख हुई ये बात बाबू इसने लिखा हुआ है कि salary दी है A को 3,000 रुपे महिना और B को 4,000 रुपे quarter read the adjustment number 5 बेटा अगर कभी कोई salary आपको monthly दी हो quarterly दी हो half yearly basis पे दिया हो सबसे पहले मैं उसको convert करूँगा बेटा into full year that simply means बेटा A की salary कितनी है अगर 3,000 रुपे महिना है यानि की साल भर की बेटा 36,000 रुपे salary है बेटा अगर B की salary 4,000 पर quarter है बेटा quarter होता है 3 महिने को group करके हम quarter बोलते हैं अगर मैं 3 months को group कर दूँ बेटा तो एक quarter बन जाता है यानि की बेटा साल भर में 4 quarter आता है B की salary 4,000 पर quarter है तो बेटा पूरे साल की salary कितनी है बेटा 16,000 है बेटा B की salary बवु उसके बाद मुझे interest on capital दे रखा है 30,000 कि आपने A को जो interest on capital पे करा वो 30,000 का interest पे करा और बेटा आगे मुझे question बोलता है Profit after charging interest on capital but before charging salary is 90,000 बेटा समझना क्या करा है कहता है ये जो profit है ना ये after charging interest on capital है इसमें से आप interest on capital माइनस कर चुके हो लेकिन ये जो profit है ये before charging salary है इसमें से ये salary माइनस नहीं करी लेकिन ये interest on capital माइनस कर दिया बेटा क्यों कर दिया मुझे तो वो net profit चाहिए जिसमें से कोई भी चीज़ deduct ना होई हो कैसे माइनस कर दिया आपने दुबारा read करो बेटा क्या लिखा है Profit after charging interest on capital ये वो profit है बेटा जिसमें से आप interest on capital को charge कर चुके charge करने का मतलब बेटा deduct कर चुके हो आप लेकिन ये वो profit है बेटा जिसमें सभी तक salary charge नहीं हुई before charging any salary बेटा इसमें से salary charge नहीं करी बेटा मैंने 4. यही लिखा अगर कोई item या amount अगर आप already charge कर चुके हो या deduct कर चुके हो from profit then it is to be added back बेटा अगर मैं सही माहिने में अपना net profit निकालो तो मेरा net profit 90,000 नहीं है क्योंकि ये 90,000 कब आया बेटा after charging interest on capital और मैंने तो interest on capital चार्ज करना ही नहीं मैं तो interest on capital बिना charge करे net profit निकालना चाहता हूँ तो बेटा interest on capital वापसी add back कर दो आपने कैसे charge कर दिया मैंने यही बात लिखिया बेटा देख लो अगर कोई amount already charge आपने कर दी है तो उसको पहले हम add back करेंगे लो जी कर दी जी add back कर दी interest on capital चार्ज किया था add back कर दिया बेटा जो मेरा net profit आया वो 1,20,000 आया यानि कि मेरा question कहां से start होगा इस 1,20,000 से start होगा लो मेरे प्यारे बच्चो हम करते हैं बेटा इसको solve करने की कोशश मैं इसको rub कर रहा हूँ आप video post करके बेटा यह सब note करते जाना साथ साथ लो जी लो जी बच्चो हम prepare कर रहे हैं P&L Appropriation Account एक बार फिर से अब आप सब format के through बनाएंगे आप shortcut का use नहीं करेंगे लेकिन मैं कर रहा हूँ मैं बार बार लिख रहा हूँ P&L App Account आप पूरा लिखेंगे बेटा Profit and Loss Appropriation Account वर्ड भी आप पूरा लिख सकते हैं लो जी यह account कहां से start होता है By Profit and Losses By Profit and Loss Account bracket में हम लिखते हैं बेटा Net Profit मुझे कोई amount charge किया Net Profit नहीं चाहिए बेटा मैंने वो calculate कर लिया 1,20,000 लो बचो मैंने लिख दिया बेटा 1,20,000 अब मैं salary देने जा रहा हूँ बेटा A और B को 2 salary A और B की salary बेटा A की salary हमने calculate करी 36,000 और B की salary 16,000 यह बेटा पूरे साल की salary है मुझे monthly या quarterly नहीं चाहिए यह बेटा calculate करी 52,000 उसके बाद बेटा interest on capital लो जी लिख दो 2 interest on capital बाबू यह सिर्फ interest on capital A का given है इसलिए मैं B का रब कर देता हूँ यह given है बेटा 30,000 चलो जी बेटा highest total on the both side मैंने highest total लिख दिया 1,20,000 on the both side यह total है बेटा 82,000 that means बेटा जो मेरे पास profit बच गया वो 38,000 बच गया अब बेटा मुझे क्या करना है इस 38,000 के profit को 2 ratio 1 में बेटा divide करना है partner A और B में मुझे बेटा profit sharing ratio दिया वै 2 ratio 1 बेटा देखो मुझे 38,000 के profit में से A को share देना है कितना A का share कैसे निकालोगे बेटा बबू A की ratio है 2 out of total total क्या बेटा 2 plus 1 3 बेटा जो A का share है बेटा वो 2 by 3 है और 20 share in the profit बेटा 38,000 के profit में उसका share है 1 by 3 1 out of total, total is 3 तो बेटा यहां से हम share calculate कर लेंगे और बेटा यहां पर figure में put कर देंगे तो बेटा यहां हमने क्या करा concept number 1 समझ लिया बबू अब हम book के question करेंगे बेटा book के लिए हम T.S. गरेवाल की book करेंगे बेटा 2021 edition की बबू सब बच्चे T.S. गरेवाल 2021 edition खरीद लें ताकि हमारे question number बिलकुल match हो जाएं बच्चो और उसके बाद हम question number बोलेंगे और सीधा start कर देंगे बेटा solve करना अब सबसे पहला question जो हम कर रहे हैं बेटा book का वो page number 2.84 पर given है question number 13 लो जी मैं कर रहा हूं बेटा question page number 2.84 question number 13 बेटा read करने में हम ज़्यादा time लगाएंगे कहता है विनोद और मोहन आर पार्टनर्स विनोद's capital 1,000 मोहन's capital 60,000 ठीक है जी कहता है विनोद और मोहन पार्टनर है मैंने लिख दिया विनोद और मोहन पार्टनर है बेटा कहता है विनोद ने जो business में capital लगाई वो 1,000 है और जो मोहन ने capital लगाई वो बेटा 60,000 है ठीक है जी मैंने लिख दिया कहता है interest on capital interest on capital pay करना है 6% per annum जो आपने दोनों को ब्याज देनी है वो 6% देनी है साल की ठीक है मेरे प्यारे बच्चो उसके बाद बोलता है बेटा विनोद सैलरी इस 3,000 पर मन्त और बेटा कोर्षन मुझे देता है net profit for the year is 80,000 और बोलता है बेटा prepare P&L appropriation अकाउंट और मुझे prepare करने को बोलता है P&L appropriation अकाउंट लो मेरे प्यारे बच्चो समझते हैं इस कोर्षन में कुछ भी नहीं है मैंने P&L appropriation अकाउंट का नाम shortcut में लिख दिया बेटा आप पूरा लिखेंगे मैं format में बार बार ना तो particular word लिख रहा हूं ना amount आप पूरा लिखेंगे लो जी सबसे पहले बेटा कोर्षन स्टार्ट होता है नेट प्रॉफिट से बाई प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट ब्रेकेट में आप लिखेंगे नेट प्रॉफिट 80,000 लो जी ये फिगर मैंने पुट कर दी कहता है विनौद की सेलरी है 3,000 रुपे महीना बेटा याद करो कंसेप्ट नंबर 1.5 अगर कोई रेमिनेरेशन कोई सेलरी आपको पर मन्त बेसिस पर दी गई है तो हम उसे क्या करेंगे बेटा yearly convert कर देंगे बाबु ये मुझे पर मन्त दी गई है मैंने इसको yearly convert कर दिया तो बेटा मेरे सामने विनौद की सेलरी आ गई तू विनौद सेलरी कितना बेटा 36,000 36,000 रुपे सेलरी आ गई मैंने इसको भी record कर दिया question कहता है बेटा विनौद की capital एक लाख मोहन की capital 60,000 क्या बेटा capital जाती है P&L appropriation account में नहीं बच्चो नहीं format याद करो बाबू interest on capital जाता है rather than capital capital कभी भी part नहीं होती P&L appropriation account का तो हम क्या करेंगे बेटा interest on capital calculate करेंगे बेटा एक लाख की capital पे 6% विनौद की capital पे बेटा वियाज दे दो लो जी वियाज बैठी 6,000 रुपे बेटा मोहन की capital पे भी दे दो मोहन की capital 60,000 6% वियाज दे नहीं है बच्चो लो जी 3600 रुपे वियाज तो बेटा मैंने interest on capital की calculation कर ली है 2 interest on capital बेटा विनौद को मिलेगा interest 6,000 और मोहन को interest मिल रहा है 3,600 जाने की total interest on capital is 9,600 बेटा क्या question में और कुछ मुझको दिया है नहीं दिया बेटा मैं सब कुछ record कर चुका तो बेटा highest total on the both side balancing करेंगे हम highest total is 80,000 on the both side बेटा इस side का total आ क्या रहा है 45,600 बेटा that means जो मेरे पास balance बच गया है वो है 34,400 ठीक है जी अब मैं इसको क्या करूँगा बेटा transfer कर दूँगा to partners capital account Vinod and Mohan बेटा क्या मुझे Vinod और Mohan के बीच की ratio दी थी question in नहीं मेरे पास ना तो Vinod की ratio specified है ना ही बेटा Mohan की कोई PSR profit sharing ratio मुझे नहीं दी वी तो बेटा ऐसे cases में मैं क्या करूँगा इस profit को बेटा equally बाट दूँगा मैं ये बात law से confirm करने वाला हूँ concept number 2 में तो बेटा मैंने क्या कर रहा इस profit को in the meantime equally बाट दिया 34,400 को बराबर बराबर बाट दिया 17,200 विनोत का हिस्सा और मोहन का हिस्सा भी 17,200 तो बेटा मैं question number 13 कर चुका हूँ और आपके लिए मैं दो question homework दे रहा हूँ question number 14 as well as question number 15 बेटा next class में आते ही हम ये solve करेंगे अगर किसी बच्चे की problem होगी तो अगर ये problem नहीं होगी तो बेटा हम further proceed कर सकते हैं ठीक है जी तो अभी हम start करते हैं बेटा concept number 2 आपको याद होगा बच्चों मैं बोल चुका हूँ बारबार हमें conceptual study करनी हैं हमें question रट कर नहीं जाना कोई भी हम कोई question CVST बोड तक लेकर नहीं जाने वाले बेटा लो बच्चों concept number 2 बाबु मैंने कल आपको एक बात और बोली थी कि जब भी मैं कोई concept लिखोंगा हमेशा उस concept की कोई न कोई heading होगी ठीक है न और इस concept की heading है partnership deed इस concept की heading है बेटा partnership deed कल इसके बारे में detailed चर्चा हो गई आज कुछ extra बात भी करेंगे सबसे पहला point यह लिखेंगे कि partnership deed क्या होती है it is a written agreement it is a written agreement between partners with specify the with specify the terms and condition between partner with specify the terms and condition between partners बावू मैं कल भी बता चुका हूँ इसके बारे में बेटा partnership deed क्या होती है एक written agreement है और ख्यूक्कि बेटा written form का agreement है ये बेटा हमेशा stamp paper के उपर लिखी जाती है इंडिया में बेटा stamp paper के उपर लिखी जाती है सारे agreement वहीं लिखे जाती है तो बेटा ये एक written agreement है partners के बीच में जो बेटा specify करता है सारी कि सारी terms and condition जो भी partner के बीच में तै हुई है जैसे कि बेटा इट में भी PSR इट में भी profit sharing ratio इट में भी capital contributed by each partner इट में भी drawings made by each partner इट में भी interest on capital इंटरस्ट on drawings admission of a partner retirement of a partner death of a partner dissolution of a partner बबु मेथट ऑफ सॉल्विंग dispute auditor of the partnership firm तो बहुत सारी बाते बेटा partnership deed में लिखे होती है बबु दूसरी बात कल मैंने एक बात बोली थी आपको लिखने के लिए कि partnership deed is a compulsory document अब बेटा यहाँ पर बात बड़ी important हो जाती है मैंने star लगा दिया इसके उपर it is it is not essential to have बबु अब आप सोच रहे होंगे यह जो मैंने कल बात लिखी थी है उससे contradiction क्यों कर दिया कल मैंने बोला था partnership deed compulsory document है आज मैंने क्या लिख दिया मैंने लिखा partnership deed it is not a essential document but it is desirable बबु ऐसा क्यों लिखा बबु मैक्सिमम केस में होता पता है क्या है A और B दो लोग मिले आपस में A और B ने कहा अच्छा मिलकर कोई काम करें let's suppose की इन दोनों ने बोला कि एक काम करता है मिलकर share market में ट्रेडिंग करें A ने बोला 10,000 में लगाऊंगा B ने बोला 10,000 में लगाऊंगा अब इनको लगा कि मैं partnership deed पे expenditure क्यों करूँ हम सर्फ 20,000 रुपे से business को start कर रहे हैं partnership deed बनाने का मैं 4-5,000 रुपे खर्चा ही क्यों करूँ तो हम क्या करते हैं बेटा verbally contract कर लेते हैं हमने क्या करा verbally बेटा terms and condition तै कर दी क्या हमने कोई return agreement करा नहीं बेटा देखो ऐसा बोला जाता है कि partnership deed desirable है माना जाता है कि अगर बना लो तो litigation से बच जाओगे लेकिन अगर नहीं भी बनाओगे तो बेटा क्या होगा litigation में फसने के chances बहुत जादा हो जाते है बेटा देखो अगर आप partnership deed बनवाल हो तो क्या कोई litigation होगा नहीं उसमें सारी के सारी terms and condition लिखी होंगी इसलिए माना जाता है बेटा partnership deed desirable है होनी जरूरी है लेकिन लोग क्या करते हैं क्योंकि maximum case में verbally contract कर लेते हैं तो बेटा वहाँ litigation में फसने की possibility बहुत ज़ादा हो जाती है बेटा और वहाँ पर partnership deed नहीं बनी होती तो मैं maximum case में यही देखता हूँ दुनिया में बेटा partnership deed नहीं होती तो अगर कभी कोई partnership deed ना हो और कभी कोई जगडा हो जाए तो बेटा वह कैसे resolve होगा बेटा ऐसे cases में हमारी Indian partnership pact 1932 के provision लग जाते हैं लो मैं लिख कर यह बात को समझाता हूँ बाबू आपको बाबू मैंने क्या लिखा मैंने लिखा in case partnership deed does not exist or silent then provision of Indian partnership act 1932 will apply मतलब बाबू आपने verbal contract करा कोई partnership deed थी नहीं और आपकी योगी लड़ाई जगड़े बेटा litigation हो गए और आप court पोच गए बेटा तो ऐसे cases में क्या होगा बेटा court कहीं न कहीं Indian partnership act 1932 के provision लगाएगी और आपके litigation को solve कराने की कोशिश करेगी और मैं बोलता हूँ बेटा partnership deed तो थी लेकिन कुछ provision पे silent रह गई जैसे की partnership deed आपने लिखवा दी पूरी लेकिन profit sharing ratio लिखना भूल गए तो क्या होगा तो बेटा profit sharing ratio के लिए आपको Indian partnership act 1932 का provision पढ़ना पड़ेगा या partnership deed तो लिखी लेकिन बेटा salary commission की बात लिखना भूल गए या interest on capital लिखना भूल गए या interest on drawings लिखना भूल गए तो क्या होगा तो बेटा ऐसे cases में भी मुझे Indian partnership act 1932 के provision को read करना पड़ेगा बेटा बबू ये provision क्या है बबू अब इस बात को समझने की कोशिश करते हैं same की same case study में ठीक है ना एक case study बनाएंगे बेटा और same बात को समझने की कोशिश करेंगे लो सुनना बेटा मैं एक point और insert कर देता हूँ या पर fourth point provisions of Indian partnership act 1932 क्या provisions है ये लो बेटो समझो salary commission not allowed interest on capital not allowed interest on drawings not charged profit losses shared equally interest on loan given by partners 6% per annum interest on loan two partner not just लो बच्चो ये 6 provision Indian partnership act 1932 ने बनाएं मैं बोलता हूँ बेटा A और B मिलकर share market में trading कर रहे थे verbal इन्हों ने contract करा और लडाई जगड़े हो गए ठीक है ना जो normal case में हो जाते हैं आप court कचैरी तक पहुच गए मामले को सुलजाने के लिए बेटा अब क्या होगा क्यूंकि आपने कोई partnership deed नहीं लिखी कोई return agreement आपके बीच नहीं है तो ऐसे cases में बेटा Indian Partnership Act 1932 के provision लग जाएंगे वो क्या कहते हैं कि अगर कोई partnership deed नहीं है तो बेटा ना तो कोई salary ना ही commission किसी भी partner को मिलेगी कभी allow नहीं करेगी बेटा partnership firm ना ही बेटा कोई interest on capital मिलने वाला है किसी भी partner को ना ही बेटा interest on drawings चार्ज कर सकती partnership firm partnership firm भी बेटा interest on drawings के नाम पर कुछ नहीं ले सकती ना कोई interest on capital ना कोई salary commission ना कोई interest on drawings बेटा what about profit losses मैंने थोड़ी देर पहले एक question number 13 किया था और उससे पहले एक example किया था मैंने आपको का था मैं एक law का reference देकर बताऊंगा कि अगर question में कभी कोई PSR ना given हो तो उसका क्या होगा बेटा ये देखो law की reference ये मेरे को कानून ने बताया Indian partnership act 1932 ने बताया अगर बेटा कोई verbal contract है partnership deed नहीं है तो profit losses जो भी हो बराबर share होंगे अगर दो partner है तो equal ratio one is to one अगर तीन partner है तो one is to one is to one हमेशा बराबर share होंगे जितने भी partner होंगे ठीक है जी बेटा what about interest on loan given by a partner बाबू इन दोनो statement को बहुत अराम से पढ़ना यहां गड़बड कस को बहुत ज़्यादा होता है क्या लिखा है मैंने interest on loan given by partner बेटा एक partner ने partnership firm को loan दे दिया एक partner ने partnership firm को loan दे दिया उसका क्या होगा बेटा partnership firm 6% साल के इसाब से ब्याज पे करेगी चाहे partnership deed है या नहीं है मेरे प्यारे बच्चों सुन लो बबू law का कहना ऐसा है अगर किसी partner ने क्यों ना loan दिया हो partnership firm को आप ऐसा समझो किसी outsider ने loan दिया है जब किसी outsider ने loan दिया है partnership firm को तो बेटा अगर partnership deed नहीं भी है तो इसमें outsider की क्या गलती है सामने वाले ने आपको loan देकर कोई गलती थोड़ी करती तो बेटा आपको ब्याज दिलवाई जाती है अगर कोई भी partner partnership firm को loan देता है तो बेटा 6% साल के इसाब से आपको ब्याज दिलवाई जाती है मानलो इस partner पार्टनर ने loan दिया था बेटा एक लाख रुपे का तो बाबू आपको 6,000 रुपे साल की ब्याज मिलेगी चाहे partnership डीड ना भी हो तो भी अच्छा जी तो बेटा last point क्या है last point बेटा इसका opposite है कहता है interest on loan to the partner मतलब मतलब बेटा partnership firm ने इस बार loan दिया है partnership firm ने अपने partner को loan दिया है ठीक है जी और बेटा partnership deed exist नहीं करती तो क्या बेटा कोई interest charge कर सकती है partnership firm बेटा answer is no कानून बोलता है कुछ भी charge नहीं कर सकते हो मेरे प्यारे बच्चो ये concept बस इतना सा था एक बार मैं दुबारा बोल रहा बाबू partnership deed एक return agreement है partner के बीच ठीक है ना माना जाता है जरूरी है बना लो litigation से बज जाओगे लेकिन बहुत सारी दुनिया क्योंकि verbal contract पे चलती है तो दुनिया नहीं भी बनाना चाती खर्चा नहीं करना चाती अगर आप बेटा नहीं कर्चना चाते तो आप litigation में आ सकते हो ऐसे cases में बेटा अगर partnership deed exist नहीं करती या किसी provision को लेकर silent रह गई या गलती से तो बेटा ऐसे cases में provision of Indian Partnership Act 1932 बेटा ये चे प्रोवीजन है कोई भी salary commission नहीं मिलने वाली कोई interest on capital नहीं मिलने वाला कोई interest on drawing साब charge नहीं कर सकते profit और losses equally share करने पड़ेंगे interest on loan given by a partner 6% per annum और interest on loan to the partner ये भी charge नहीं कर पाओगे इससे related है question है बेटा हमारी book में question number 1 बाबू हम question number 1 करने जा रहे हैं जो page number 2.81 पर given है लो जी मैं पढ़ता हूँ question को question number 1 जो page number 2.81 पर given है लो जी मैं लिखता हूँ page number 2.81 question number 1 लो जी पढ़ना question क्या कहता है मैं पढ़ने में ज़्यादा time खर्च करूँगा बच्चो in the absence of partnership what are the rules relating to कहता है अगर partnership deed नहीं है तो क्या rule है और मुझे दिये हुए है कुछ बेटा 6 points ठीक है जी देखते हैं सबसे पहला point दिया salary to the partner मेरे प्यारे बच्चो ये question क्या है ये तो हमारे concept में clear हो रहा है बाबु मुझे point number one दिया हुआ है कि partnership deed नहीं है और salary देनी है तो क्या करेंगे बेटा क्या salary आप दे सकते हो नहीं बेटा not allowed not allowed second point बोलता है interest on partners capital partner की capital पे ब्याज क्या होगा बेटा इसका बड़ा obvious answer है ये लिखा हुआ बेटा not allowed आप interest on capital भी नहीं दे सकते बेटा interest on loan by partner सर अराम से पढ़ लो interest on loan by partner partner ने loan दिया हुआ है उसके ब्याज क्या क्या बेटा ये रहा point number five अगर partner ने loan दिया है बेटा आपको six percent per annum ये मानते हुए कि किसी outsider से आपने ब्याज पर पैसे उठाए है ठीक है जी what about division of profit d.4th point मुझसे बुझत है division of profit sir equally shared चाहे loss है चाहे profit है बेटा बराबर बटने वाला है what about interest on partners drawing बेटा partner की drawing पर interest का क्या होगा बाबु नहीं charge कर सकती partnership firm उसे नहीं मिलेगा कोई भी interest on drawings बेटा what about interest on loan to partner अगर आपने interest पर पैसे दिये है किसी partner को तो बेटा आप यहाँ पर भी कोई भी interest charge नहीं कर पाओगे ये वही 6 point है बेटा जो मैंने concept बनाया था ये वही 6 point है बेटा जो मैंने concept बनाया था इसी के साथ हमारा question number 1 भी खतम हो जाता है अब प्यारे बच्चों आपको 2 question homework में करने है question number 14 और question number 15 आज का lecture हम यहीं wind up करते हैं कल मिलेंगे बेटा concept number 3 के साथ बाई बाई